भक्तजनों, माताओं, बहनों, सादर जय श्री कृष्ण। हमारे YouTube चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आचार्य धर्मेंद्र शास्त्री। आज हम आपको योगिनी एकादशी की दिव्य और ज्ञानमयी कथा सुनाने जा रहे हैं। इस कथा को अंत तक जरूर सुनिएगा और सुनने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो सबसे पहले आपको और आपके पूरे परिवार को योगिनी एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं एवं बधाइयाँ। भगवान श्री लक्ष्मी नारायण का भरपूर आशीर्वाद आप सभी के जीवन पर निरंतर बना रहे। आप सभी सुखी रहें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें और मस्त रहें, निरंतर उन्नति तथा प्रगति को प्राप्त करते रहें। योगिनी एकादशी की कथा आरंभ करने के पहले हम आपको बताएंगे कि आपको एकादशी का व्रत कब करना है, कैसे करना है तथा व्रत की विधि क्या रहेगी, पूजा की विधि क्या रहेगी एवं पारणा का समय यानी व्रत खोलने का समय क्या रहेगा। उसके बाद हम आपको व्रत की कथा सुनाएंगे। पूरे वर्ष में 24 एकादशी आती है, लेकिन जिस साल अधिक मास अथवा पुरुषोत्तम मास आता है उस साल दो एकादशी अधिक यानी कुल मिलाकर के 26 एकादशी होती है। प्रत्येक महीने में दो बार एकादशी आती है, एक कृष्ण पक्ष में, दूसरी शुक्ल पक्ष में। दोनों ही एकादशियों का भिन्न भिन्न महत्व हमारे धर्म ग्रंथों तथा पुराणों में बताया हुआ है। एकादशी का व्रत भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी का परम प्रिय व्रत है। एकादशी का व्रत करने से मनुष्यों के कई जन्मों के पाप जड़ से नष्ट हो जाते हैं तथा उनके पुण्यों का उदय होता है। जब मनुष्य के जन्म जन्मांतर के पाप नष्ट हो जाते हैं तभी उन्हें सांसारिक एवं भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है। इस बार आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष की योगिनी एकादशी तिथि का आरंभ 13 जून 2023 की सुबह नौ बज के अट्ठाईस मिनट से हो जाएगा। वह एकादशी तिथि का समापन 14 जून 2023 बुधवार को सुबह आठ बज के अड़तालीस मिनट पर होगा। अतः जो शुद्ध एकादशी होगी वह 14 जून 2023 बुधवार को ही रहेगी। इस दिन सूर्योदय व्यापिनी द्वादशी युक्त हरिवासर यानी शुद्ध एकादशी रहेगी। इसलिए सभी भक्तजनों और माताओं बहनों को इसी दिन व्रत रखना चाहिए। योगिनी एकादशी व्रत खोलने का यानी पारणा करने का सही समय 15 जून 2023 गुरुवार की सुबह पाँच बज के बत्तीस मिनट से लेकर के आठ बज के दस मिनट तक रहेगा। अर्थात इस दौरान व्रत का पारणा कर लेना चाहिए यानी व्रत खोल लेना चाहिए। अगले दिन यदि कोई और व्रत करना है, जैसे प्रदोष का व्रत, गुरुवार का व्रत, ऐसे में जल, फल या फलाहारी वस्तु से व्रत का पारणा करना चाहिए।
जो भक्तजन एकादशी का व्रत करते हैं उनको दशमी से लेकर द्वादशी तक कुछ महत्वपूर्ण नियमों का पालन अनिवार्य रूप से करना चाहिए। दशमी के दिन एक समय शुद्ध एवं सात्विक भोजन करें। इस दिन चावल, लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा, मसूर की दाल, कटहल की सब्जी का उपयोग भोजन के रूप में बिल्कुल नहीं करें। दशमी के दिन पराय अन्न अर्थात दूसरे के घर का भोजन नहीं करना चाहिए। यदि किसी आपातकालीन परिस्थिति में आपको दूसरे के घर का भोजन करना पड़े तो उस निमित्त कुछ भी दान पुण्य दक्षिणा यदि आप दे देंगे तो आपको उसका दोष नहीं लगेगा। दशमी के दिन शहद नहीं खाना चाहिए, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए तथा एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठ करके स्नान करके पूजा अर्चना करके एकादशी व्रत का संकल्प धारण करें। संकल्प धारण करने के लिए भगवान के सामने एक आसन पर बैठ करके शुद्ध घी का दीपक जलाए। एक पूजा की थाली में रोली, चंदन और अक्षत के स्थान पर जौ या तिल रखे, पीले पुष्प रखे, तुलसी जी का पत्ता रखे, सुपारी रखे, कुछ पैसे रखे और जल हाथ में लेकर के अपने हाथ में सुपारी, सिक्का, पीला पुष्प, जौ, तिल रख करके एकादशी व्रत का संकल्प धारण करें। आप जो हम बोलने जा रहे हैं उस संकल्प को सुनते हुए आपको संकल्प लेना चाहिए। तीन बार आपको बोलना है, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः। ओम तिथिर्विष्णु तथा वारो नक्षत्रम विष्णुरेव च योगश्च करणं विष्णुः सर्वं विष्णुमयं जगत। ओम विष्णुर्विष्णुर्विष्णुः श्रीमद्भगवतो महापुरुषस्य विष्णोराज्ञया प्रवर्तमानस्य अद्य श्री ब्रह्मणो हि द्वितीय परार्धे श्री श्वेतवाराह कल्पे वैवस्वतमन्वन्तरे अष्टाविंशतितमे कलयुगे कली प्रथम चरणे भूर्लोके भारतवर्षे भरतखंडे जम्बूद्वीपे आर्यावर्तांतर्गत ब्रह्मवर्तैक देशे अवंतिकायां विशाला क्षेत्रे मध्य प्रदेशे भोपाल मंडलांतर्गते भोपाल नाम नगरे संवत 2080 मासा नाम मासे पुण्य पवित्र मासे आषाढ़ मासे शुभैः कृष्ण पक्षे एकादश्यायां पुण्यतिथ्योः बुधवासरान्वितायां अश्विनी दिवस नक्षत्रे मेष राशि से श्रीचंद्रैः मेष राशि से श्री देवराज गुरु, वृषभ राशि से श्री सूर्य, शेषेषु ग्रहेषु यथा यथम राशि स्थान सत्सु एवं ग्रह गुणगण विशेषण विशिष्टायाम शुभ पुण्यतिथौ। आप सभी बोलिएगा मम आत्मनः, अपने नाम और गोत्र का आप उच्चारण करिएगा। श्रुति स्मृति पुराणोक्त वेदोक्त फल प्राप्त्यर्थम संकल्पित कार्य सिद्ध्यर्थम लोके सभायाम राजद्वारे व्यापारे कृषि कार्ये सेवा कार्ये यश विजय लाभादि प्राप्त्यर्थम इह जन्मनि जन्मांतरे वा सकल दुरितोपशमनार्थम आदिदेविक आदिभौतिक आध्यात्मिक त्रिविध तापोपशमनार्थम वात पित्त कफ जन दोष परिहारार्थम आदित्याद्यावाहित नवग्रह देवताः प्रसन्नार्थम सर्वदेवताः प्रसन्नार्थम भगवते श्री लक्ष्मी नारायण देवता प्रीत्यर्थंच अद्य दिवसे योगिनी एकादश्यायाम व्रत कर्माहम करिष्ये। संकल्प भगवान के सामने आपको समर्पित कर देना चाहिए। संकल्प प्रत्येक मनुष्य को जरूर करना चाहिए। यदि आप निष्काम व्रत करते हैं, निष्काम व्रत का अर्थ होता है बिना किसी कामना के किए जाने वाले व्रत को निष्काम व्रत कहा जाता है। और यदि आप सकाम व्रत करते हैं, सकाम व्रत का अर्थ होता है कोई मनोकामना या इच्छा को लेकर के यदि आप व्रत करते हैं तो उसे सकाम व्रत कहा जाता है। दोनों ही परिस्थिति में संकल्प अवश्य धारण करना चाहिए। संकल्प प्रभु को समर्पित करने के बाद हाथ जोड़ करके भगवान से प्रार्थना करें कि हे भगवान, आज हम योगिनी एकादशी का व्रत करने जा रहे हैं, आप हमें पूरी शक्ति एवं सामर्थ्य प्रदान करें कि पूरे विधि विधान के साथ में हम योगिनी एकादशी का व्रत धारण कर सकें। और एकादशी के दिन आपको सूर्य भगवान को जल अर्पित करना चाहिए, माता पिता को प्रणाम करना चाहिए, तुलसी जी का पूजन करना चाहिए, गौ माता का पूजन करना चाहिए। गौ माता को आप दाल चावल रोटी या भोजन खिला सकते हैं, कोई दोष नहीं है। और इस दिन किसी भी मनुष्य को अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए। एकादशी के दिन केवल फलाहार करना चाहिए और आप चाय काफ़ी पी सकते हैं, जल पी सकते हैं, दूध की समस्त वस्तुओं का आप सेवन कर सकते हैं, क्योंकि हमारे धर्म ग्रंथों और पुराणों में सर्वोत्तम फलाहार दूध या दूध से बनी मिठाइयाँ मानी गई है। और इसी के साथ सभी प्रकार के जो फल होते हैं वो भी सर्वोत्तम फलाहार की श्रेणी में आते हैं। लेकिन ध्यान रखें, कभी भी असमर्पित वस्तु का उपयोग नहीं करना चाहिए। असमर्पित वस्तु का अर्थ होता है भगवान को बिना समर्पण किए कोई भी वस्तु स्वयं खाना पीना वर्जित माना जाता है। यदि आप अपने स्वयं के लिए कोई वस्तु लाए हैं तो पहले प्रभु को समर्पित कर दीजिए और उसके बाद स्वयं उसको उपभोग करेंगे तो आपको असमर्पित वस्तु का कोई दोष नहीं लगेगा, यानी वो वस्तु प्रसादी मानी जाएगी। और एकादशी के दिन वाद विवाद बिल्कुल न करे, क्रोध न करे, झूठ न बोले, ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए। दाढ़ी सेविंग कटिंग या नाखून नहीं काटना चाहिए। किसी भी प्राणी का अपमान अथवा अनादर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ईश्वर अंश जीव अविनाशी, प्रत्येक प्राणी में ईश्वर का वास माना जाता है। दिन में सोना नहीं चाहिए। यदि किसी कारणवश आप दिन में सो जाते हैं तो आपको स्नान कर लेना चाहिए। और इस दिन कायिक, वाचिक या मानसिक तीनों प्रकार के पापों को करने से आपको बचना चाहिए। कायिक का अर्थ होता है शरीर के द्वारा किए जाने वाले पाप को कायिक पाप कहा जाता है।
और वाचिक पाप का अर्थ होता है वाणी के माध्यम से गलत शब्दों का यदि हम उपयोग करते हैं तो उसे वाचिक पाप कहा जाता है। और तीसरा होता है मानसिक पाप। मानसिक का अर्थ होता है मन में गलत विचार यदि उत्पन्न होते हैं तो उसे मानसिक पाप कहा जाता है। इसलिए एकादशी के दिन किसी भी प्रकार से कोई पाप या गलत कर्म करने से हमको बचना चाहिए। रात्रि में जागरण करने का विधान है। यदि पूरी रात आप नहीं जाग सकते हैं तो जितना आपकी शक्ति है, सामर्थ्य है, उतना जागरण करके भगवान का भजन तथा कीर्तन आपको करना चाहिए। जो मनुष्य एकादशी का व्रत करता है उनको कथा अवश्य सुनना चाहिए, क्योंकि कथा सुनने से ही एकादशी का संपूर्ण पुण्य प्राप्त होता है। और कथा हमेशा ब्राह्मण के मुख से सुनना चाहिए, क्योंकि ब्रह्म वाक्य जनार्दन, ब्राह्मण के मुख से स्वयं जनार्दन यानी वासुदेव भगवान बोलते हैं। और कथा सुनने के बाद ब्राह्मण को यथाशक्ति दक्षिणादान अवश्य देवे। और अगले दिन प्रातःकाल पारणा के समय, यानी इस बार व्रत का पारणा आपको 15 जून 2023 गुरुवार को सुबह पांच बज के बत्तीस मिनट से लेकर के आठ बज के दस मिनट तक करना चाहिए। यानी इस समय में आपको व्रत खोल लेना चाहिए। पारणा वाले दिन सुबह जल्दी उठे, स्नान करे, भगवान का पूजन अर्चन करे, नित्य का पूजन अर्चन करे। उसके बाद भगवान के सामने हाथ में जल लेकर के और जैसा पहले हमने एकादशी व्रत का संकल्प किया था उसी के अनुसार संकल्प धारण करते हुए आपको पारणा का संकल्प करना चाहिए। और पारणा करते समय ब्राह्मण भोजन करवाने का विधान है, तो आप ब्राह्मण को भोजन अवश्य कराएं। यदि ब्राह्मण भोजन नहीं करवा सकते हैं तो ब्राह्मण को आटा, दाल, चावल, सीधा सामग्री का दान करें। और यदि वस्तु भी नहीं दे सकते हैं तो आप ब्राह्मण भोजन के निमित्त नगद राशि प्रदान करें। और ब्राह्मण भोजन का पुण्य यदि आप प्राप्त कर लेंगे तो आपको एकादशी का पूरा पूरा पुण्य फल प्राप्त हो सकेगा। इस प्रकार इस विधि से आपको एकादशी का व्रत करना चाहिए। अब हम आपको योगिनी एकादशी की दिव्य और ज्ञानमयी कथा सुनाने जा रहे हैं। बोलिए श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतः क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। वसुदेव सुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदं कृष्णं वंदे जगद्गुरुम्।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। करारविन्देन पदारविन्दं मुखारविन्देन विनिवेशयन्तीं वटस्य पत्रस्य पुटेशयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। वरः पीडं नटवरवपुः कर्णयो कर्णिकारं बिभ्रद्वास कनककपीशं वैजयन्तीं च मालां रन्ध्रान् वेणोर्धरसुधया पूरयन् गोपवृन्दैः वृन्दारण्यं स्वपदरमणं प्राविशत गीतकीर्तिः। जय जय श्री राधारमण, जय जय नवल किशोर, जय गोपी चित चोर प्रभु, जय जय माखन चोर। मात मेरी श्री राधिका, पिता मेरे घनश्याम, इन दोनों के चरणन में मेरा बारंबार प्रणाम। मोहिनी मूरत श्याम की वो मन रही समाय, जो मेहंदी के पात में लाली रही समाय। धन यौवन एक दिन उड़ जाएंगे जैसे उड़े कपूर, मन मूरख तू राम भज क्यों चाटे जगधूर। बोलिए श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय, श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, श्री गिरिराज धरण की जय, श्री बाल कृष्ण लाल की जय, श्री श्याम सुंदर यमुने महारानी की जय, जगत गुरु श्री वल्लभाधीश की जय, श्री गुसाई जी परम दयाल की जय, श्री गुरुदेव की जय, लाडले लाल की जय, आज के आनंद की जय। एक समय की बात है, राजा युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण को प्रणाम किया और उनसे प्रश्न किया कि हे प्रभु, मैं आपके श्री मुखारविंद से आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष में आने वाली एकादशी के विषय में जानना चाहता हूं। इस एकादशी का क्या नाम है और इस व्रत की विधि क्या है तथा इसका महात्म्य क्या है और इसकी व्रत कथा क्या है। मैं आपके श्री मुखारविंद से इस एकादशी की संपूर्ण कथा को श्रवण करना चाहता हूं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे राजन, मैं आपको सभी उपवास के दिनों में सबसे अच्छे दिनों के बारे में बताऊंगा। जो एकादशी आषाढ़ माह के कृष्ण पक्ष में आती है, उस एकादशी का नाम योगिनी एकादशी है। यह सब प्रकार की अनैतिक प्रतिक्रियाओं को समाप्त करती है और परम मोक्ष को प्रदान करती है। यह एकादशी उन लोगों को ले जाती है जो भौतिक जीवन के विशाल महासागर में डूब जाते हैं और आपको आध्यात्मिक क्षेत्र के किनारे तक पहुंचाते हैं। यह तीन लोकों में सभी पवित्र उपवासों का मूल है।
योगिनी एकादशी का व्रत वास्तव में बलवर्धक और सौभाग्यदायक होता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे राजन, राजा कुबेर एक भक्त, शिव भक्त थे, जो प्रतिदिन भगवान को पुष्प चढ़ाया करते थे। हेम माली नामक एक यक्ष माली का काम करता था। वह प्रतिदिन मान सरोवर से कुबेर राजा को पुष्प ला करके देता था। हालाँकि उन्होंने पुष्प प्राप्ति के लिए कुबेर के पास भेजने की उपेक्षा की, क्योंकि वह अपनी प्यारी पत्नी के साथ बहुत अधिक व्यस्त था। राजा कुबेर के पूजन का समय हो चुका था। वह बहुत ज्यादा चिंतित हो गए थे कि आज हेम माली हमारी पूजा के लिए फूल लेकर क्यों नहीं आए हैं, न जाने कहां व्यस्त हो गए हैं। राजा कुबेर ने अपने दूतों को भेजा कि जाओ देख कर के आओ कि हेम माली हमारे लिए अभी तक पुष्प लेकर क्यों नहीं आया है। देखा तो वह अपनी पत्नी के साथ बहुत अधिक प्रेम कार्य में व्यस्त थे। नतीजन राजा ने हेम की लापरवाही के असली कारण का पता लगा ही लिया। जब कुबेर को इस बात का पता चला तो बहुत क्रोधित हो गए और उन्होंने हेम माली को कोढ़ी होने का श्राप दे दिया और उन्हें अपनी पत्नी से तलाक लेने के लिए मजबूर कर दिया। हेम माली ने महल छोड़ दिया था और बीमारी के कारण बहुत अधिक पीड़ित था। कई वर्षों तक जंगल में घूमने के बाद हेम माली मार्कंडेय ऋषि के आश्रम में पहुंचे और उनको प्रणाम करके पूछने लगे कि हे प्रभु, न जाने मुझसे क्या अपराध हो गया है जो मेरी ये गति हो गई है। तो मार्कंडेय ऋषि ने उन्हें योगिनी एकादशी का व्रत करने की सलाह दी। हेम माली ने उत्साह से व्रत रखा और भगवान विष्णु से क्षमा प्रार्थना की। भगवान उनकी प्रार्थना को स्वीकार करके हेम माली को आशीर्वाद प्रदान किया। अब वह समस्त पापों से मुक्त हो गया और किसी भी प्रकार की कोई पीड़ा या शरीर में कोढ़ नहीं थी। उसका सारा शरीर भी जो है सभी प्रकार के रोगों से मुक्त हो गया। पुनः सुंदर स्वरूप धारण करके वह अपनी पत्नी के साथ निरंतर रहने लगा, विहार करने लगा। क्योंकि योगिनी एकादशी के पुण्य प्रताप से ही उसे जो है सभी प्रकार का जो है सुख प्राप्त हुआ था। इसलिए जो कोई भक्त योगिनी एकादशी का व्रत करते हैं उनके जाने अनजाने सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। इसी तरह योगिनी एकादशी पर जो भी भक्त इस व्रत का पालन करते हैं और शुद्ध विचारों और भावनाओं के साथ भगवान विष्णु से प्रार्थना करते हैं, वे सभी समस्याओं और स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं से मुक्त हो जाते हैं। इस दिन भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप या विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करके चरण कमलों के स्वामी नारायण की पूजा आपको करनी चाहिए। योगिनी एकादशी का व्रत करने से अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन करने का पुण्य फल प्राप्त होता है।
चिंताजनक स्वास्थ्य समस्याओं से छुटकारा पाने का सबसे अच्छा यदि कोई दिन है तो वो योगिनी एकादशी का दिन है। इसलिए प्रत्येक मनुष्य को पूरे विधि विधान के साथ योगिनी एकादशी का व्रत करना चाहिए। बोलिए श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय। अच्युतम केशवम राम नारायणम कृष्ण दामोदरम वासुदेवं हरे। श्रीधरम माधवं गोपिकावल्लभं श्री जानकी नायकं श्री रामचंद्रं भजे। जानकी मनोहरम सर्वलोकनायकं श्री शंकरादिसेवितं पुण्यनाम कीर्तनं श्री राम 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 नाम तायकम। रामा कृष्ण वासुदेवा भक्ति मुक्तिदायकम। रामा कृष्ण वासुदेवा भक्ति मुक्तिदायकम। रामा कृष्ण वासुदेवा भक्ति मुक्तिदायकम। बोलिए श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय, श्री गिरिराज धरण की जय, श्री बाल कृष्ण लाल की जय, श्री श्याम सुंदर यमुने महारानी की जय, जगत गुरु श्री वल्लभाधीश की जय, श्री गुरुदेव की जय, लाडले लाल की जय, आज के आनंद की जय। भक्तजनों, माताओं, बहनों, यदि आप योगिनी एकादशी की कथा के निमित्त दक्षिणा प्रदान करना चाहते हैं, ब्राह्मणों को फलाहार करवाना चाहते हैं, व्रत के पारणा के समय ब्राह्मणों को आप भोजन करवाना चाहते हैं, वस्त्रदान, अन्नदान या फिर गोदान देना चाहते हैं, अथवा योगिनी एकादशी के निमित्त कोई भी दान पुण्य यदि आप करना चाहते हैं तो आप हमारे पेटीएम, गूगल पे, फोन पे अथवा अकाउंट नंबर के माध्यम से नगद राशि पहुंचा करके अपना नाम और गोत्र हमें व्हाट्सएप के माध्यम से भेज करके योगिनी एकादशी का संपूर्ण पुण्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अब हम सभी मिलकर के भगवान की आरती का गायन करेंगे। ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे, भक्त जनों के संकट, दास जनों के संकट क्षण में दूर करे। ओम जय जगदीश हरे, जो ध्यावे फल पावे, दुख बिन से मन का, स्वामी दुख बिन से मन का, सुख संपत्ति घर आवे, सुख संपत्ति घर आवे, कष्ट मिटे तन का। ओम जय जगदीश हरे। मात पिता तुम मेरे, शरण गहु में किसकी, स्वामी शरण गहु में किसकी, तुम बिन और न दूजा, प्रभु बिन और न दूजा, आस करूँ मैं किसकी। ओम जय जगदीश हरे। तुम पूर्ण परमात्मा, तुम अंतर्यामी, स्वामी तुम अंतर्यामी, पार ब्रह्म परमेश्वर, पार ब्रह्म परमेश्वर, तुम सबके स्वामी। ओम जय जगदीश हरे। तुम करुणा के सागर, तुम पालन करता, स्वामी तुम पालन करता, मैं सेवक तुम स्वामी, मैं सेवक तुम स्वामी, कृपा करो भरता। ओम जय जगदीश हरे। तुम हो एक अगोचर सबके प्राणपति, स्वामी सबके प्राणपति। किस विध मिलहु दयामय, किस विध मिलहु दयामय, तुमको मैं सुमति। ओम जय जगदीश हरे। दीन बंधु दुख हरता, तुम रक्षक मेरे, स्वामी तुम ठाकुर मेरे। अपने हाथ उठाओ, अपनी शरण लगाओ, द्वार पड़ा तेरे। ओम जय जगदीश हरे। विषय विकार मिटाओ, पाप हरो देवा, स्वामी पाप हरो देवा। श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ, श्रद्धा प्रेम बढ़ाओ, संतन की सेवा। ओम जय जगदीश हरे। तन मन धन सब कुछ है तेरा, स्वामी सब कुछ है तेरा। तेरा तुझको अर्पण, तेरा तुझको अर्पण, क्या लागे मेरा। ओम जय जगदीश हरे। पूर्ण ब्रह्म की आरती जो कोई नर गावे, बोले जो कोई नर गावे। कहत शिवानंद स्वामी, जपत हर हर स्वामी, मन वांछित फल पावे। ओम जय जगदीश हरे, ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे, प्रभु जय जगदीश हरे, मोहन जय जगदीश हरे। भक्त जनों के संकट, दास जनों के संकट, बंसी वाला दूर करे। ओम जय जगदीश हरे। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। मंदारमालाङ्कुलितालकाय कपालमालाङ्कितशेखराय दिव्यांबराय दिगंबराय नमः शिवाय च नमः शिवाय। आरार्तिक्यं समर्पयामि नमो नमः। देवाय दद्या स्वयं गृहीत्वाह। हरिः ओं मा यज्ञेन यज्ञमय जन्तदेवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन्न तेहनाकं महिमानः सचन्त्र यत्र पूर्वे साध्याः सन्ति देवाः। ओम राजाधिराजाय प्रसय्य साहिने नमो वयं वै श्रवणाय कुर्महे। समय कामान काम कामाय मह्यं कामेश्वरो वै श्रवणो दधातु। कुबेराय वै श्रवणाय महाराजाय नमः। ओम सस्य साम्राज्यं भोज्यं स्वराज्यं वैराज्यं पारमेष्ठं राज्यं महाराजमाधिपत्यमय्यं समन्तप्रियायै स्यात् सार्वभौमा सार्वायुषान्तार्धा परार्धात् पृथिव्ये समुद्रपर्यन्ताय एकराडिततपेश श्लोकोऽभिगितो मर्तः परिवेष्टारो मर्तस्यावसान् गृहे आविक्षितस्य कामप्रेर्विश्वे देवा सभ सदैति ओं विश्व तच्चक्षुरुत विश्वतो मुखो विश्वतो बाहुर्त विश्वस्मात् संबाहुभ्यां धर्मति संप्रतिया भूमिं जनयन् देवैकः। ओम एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दन्ते प्रचोदयात्। अवधिशक्ति च विद्महे जगन्माताय धीमहि तन्नो शक्ति प्रचोदयात्। तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। नानासुगन्धपुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पाञ्जलिमयत्तं गृहाण परमेश्वर। ओम सांगाय सपरिवाराय सायुधाय सशक्तिकाय सवाहनाय सगणाय भगवते श्री लक्ष्मी नारायण देवताभ्यो नमो नमः। मंत्र पुष्पांजलिं समर्पयामि नमो नमः। मंत्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं सुरेश्वर यत्पूजितं मया देव परिपूर्णं तदस्तु मे। आवाहनं न जानामि न जानामि विसर्जनं पूजाञ्च न जानामि। क्षम्य राम परमेश्वर, क्षम्य राम परमेश्वर, क्षम्य राम परमेश्वर। त्वमेव माताश्च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। बोलिए श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जय, श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय, गोपाल कृष्ण भगवान की जय, श्री द्वारकाधीश भगवान की जय। धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, प्राणियों में सद्भावना हो, विश्व का कल्याण हो, सनातन धर्म की जय हो, गौ माता की जय हो, नगर बस्ती की जय हो, आज के आनंद की जय हो, कल के आनंद की जय हो, परसों के आनंद की जय हो, बरसों बरसों के आनंद की जय हो। ओम नमः पार्वती पते, हर हर महादेव हर।
भक्तजनों, माताओं, बहनों, आप सभी से अनुरोध है कि हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा। और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय हमारे और आपके YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन यानी घंटी का निशान भी दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जय श्री कृष्ण, सादर धन्यवाद।